हम बात कर रहे हैं RVNL की, आज के दिन की बात करें तो RVNL में फिलाल हमको छोटा मोटा आपसाइट हैने, हम साइडवेस भी कह सकते हैं, साइडवेस ट्रेट करता नजर आ रहा है, इस वक्त इस्टॉप 442 रुपीज, 0.55 पैसे पर ट्रेट कर रहा है, और लगातार गिरावट दिखा रहा है, हम देख सकते हैं, गिरावट का सिलसिला, जो है RVNL में continue होता नजर आ रहा है, और इसके पीछे की रिजन है दोस्तो, FIF की बड़ी सेलिंग, बड़ी सेलिंग करता नजर आ रहा है, इस मन्त में अब तक का जो डेटा निकल के आ आ है, FIF का, वो 93,000 करोड का डेटा निकल के आ रहा है, इतनी बड़ी सेलिंग, FIF अब तक कर चुका है, जिसके चलते मार्केट और आकसर स्टॉक हमको गिरावट रहे है, देख सकते हैं, स्टॉक में जम्प तो आता है, लेकिन जम्प पर सस्टेन नहीं हो रहा है, रिजेक्शन लेकर लो ब्रेक्डाउन कर रहा है, लगाता है लो ब्रेक्डाउन, देख सकते हैं, इस से पहले भी 425 के लेवल से एक जम्प आया, रिजेक्शन लिया, ले लिकिन हो शेनारियो हमको यहां नज़क नहीं आया अगर इस लोग को ब्रेक्टाउन कर गया 420 के लेवल को तो फिर 400 टक का फॉल स्टॉक दिखा सकता हैं देख सकते हैं चार्ट पैटन पर फिर इस से पहले 400 के लेवल से स्टॉक ने सपोर्ट लेकर लगातार फिर तेजी दि थी थोड़ा सा जुम कर लेते ताकि अच्छे से समझ में आ जाए अब देख सकते हो के स्टॉक ने ओल्मोस 424 का लेवल ब्रेक आट करने के बाद लगातार हमको तेजी दिखाए थी तो अपने मेजर सपोर्ट पर ही स्टॉक इस वक्त हमको नजर आ रहा है लेकिन मार्केट भी गिरावट में और अर्वी एनल भी गिरावट दिखा रहा है तो इस बॉंस बैक के साथ इम्मीजेट टार्गेट है 460 का लेवल ब्रेक आट कर गया तो 480 और इसके ब्रेक आट के बाद 500 टक का जम दिखा सकता है 500 इसका मेजर रेजिस्टन्स रहेगा यहां तक की भी र 500 का लेवल ब्रेक आट होता है तो फिर और बड़ी रीकोरी दिखा सकता है लेकिन फिलहाल स्टॉक गिरावट में सेलिंग प्रेशर है तो इस पर नजर रखकर चलना ठीक रहेगा अगर पोजिशन्स बनाते हो तो 464 के आसपास जो भी प्रॉफिट मिले उसमें को बुक कर है न ठीक रहेगा वैसा पैसा आपका ही चॉइस आपकी है हम कोई बाइसे लिए खोड़ के लिए सला नहीं दे रहे अगर आप टिमेट अपन करना जाते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो